आप सबका Super Concept Classes में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में आप लोगों को Class 12 English Core Subjective Model Paper का सॉल्यूशन कराने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो पर बने रहें और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों का जितना भी मॉडल पेपर आया हुआ है हर एक मॉडल पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को इस चैनल में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर हमें एक पैसेज दिया गया है जो बहुत ही मजेदार है। आप लोग इसको सबसे पहले एक बार पढ़ लीजिए। इसको अगर आप लोग एक बार पढ़ेंगे ना तो नीचे जितना भी क्वेश्चन दिया गया है हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग आसानी से दे देंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन तो बहुत सारा है, लेकिन मात्र आपको पांच ही क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर देना है। एक क्वेश्चन में आप लोगों को दो नंबर मिलेगा, तो पांच क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों को दस नंबर मिलने वाला है। देखिए यहाँ पर ये जो पैसेज है ना, इसमें आप लोगों का क्या है, फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस, यानी एक ऐसा पोस्ट ऑफिस है जो पानी के ऊपर में है, यानी कि जो पानी में तैर रहा है। और ये कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है, बल्कि ये रियल में है। कहाँ है भाई? तो ये जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में है। कौन झील में है भाई? तो डल, डल नामक झील में है। याद रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पर आप लोगों को कुछ चीजों को यहाँ पर जान लेना है जो आगे आप लोगों का जो क्वेश्चन है ना वहां पर आप लोगों का काम आएगा। देखिए सबसे पहला बात कि ये जो झील है ये कहाँ पर है, तो याद रखिएगा जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में, ठीक है। कौन झील के, कौन झील में है? तो डल झील, डल लेक यहाँ पर लिखा हुआ है। ये बात हो गया। अब ये जो फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस है ये क्या दावा करता है? तो ये यही दावा करता है कि दुनिया का एकमात्र ऐसा पोस्ट ऑफिस है जो क्या है, पानी के ऊपर में, पानी के ऊपर में तैर रहा है। कोई दिक्कत नहीं है। एक यहाँ से आप लोगों का क्वेश्चन बनेगा। फिर आगे चलिए, आगे देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ये जो फीचर वाला है ना, फीचर वाला से भी आप लोगों का एक क्वेश्चन बनेगा कि ये जो आप लोगों का ये जो पोस्ट ऑफिस है इसका क्या फीचर है। तो इसका जो लेटर्स रहेगा उसमें कई तरह के, मतलब जो भी, मतलब देखिए कश्मीर तो फेमस है भाई वादियों में, वादियों के लिए, ठीक है, वहां पर नज़ारा ही कुछ अलग है, तो बहुत सारे फोटो उसमें चिपकाया हुआ रहता है इसके लेटर्स में। आगे मैं आपको और अच्छे तरीके से बताऊंगा, टेंशन आप लोगों को नहीं लेना है। ये जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस, इसका जो पहले नाम था 2011 से पहले का अगर बात करें, 2011 से पहले इसका जो नाम था, क्या नाम था इसका? नाम था नेहरू पार्क पोस्ट ऑफिस। लेकिन 2011 के बाद इसका नाम पड़ गया फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस। और इसका नाम किसने दिया था फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस? याद रखिएगा जॉन सैमुअल ने। तो ऐसे बहुत सारे यहाँ पर पॉइंट्स है जो आप लोगों का आगे काम आने वाला है। चलिए अब हम लोग सबसे पहले आते हैं क्वेश्चन में, और मैं आपको एक एक करके हर एक चीज को समझाता हूँ। बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए, यहाँ पर आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप लोग इंग्लिश पढ़ रहे हैं, बहुत ही आसानी से यहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में बताने वाला हूँ। देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर एक क्या है देख लीजिए।
The floating post office is located in the beautiful city of Srinagar in Kashmir. यानी कि श्रीनगर में फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस कहाँ स्थित है, कहाँ स्थित है भाई? मैंने आप लोगों को अभी बताया कि the floating post office is located on the waters of क्या है, डल लेक इन श्रीनगर। यानी कि फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस जो है श्रीनगर में डल झील के पानी पर स्थित है। कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने आप लोगों को शुरू में भी बता दिया है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर जो बी है, क्वेश्चन नंबर बी यहाँ पे क्या है आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बी है कि what does the floating post office claim to be, यानी कि फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस क्या दावा करता है। मैंने आप लोगों को अभी बताया कि फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस दुनिया का एक ऐसा पोस्ट ऑफिस है जो कि पानी के ऊपर में है, जो कि पानी के ऊपर में तैर रहा है, ऐसा दुनिया में कहीं पर भी नहीं है। तो floating post office claim to be the only one such post office in the world is build on an क्या है intricately curved maroon house boat, ठीक है। फिर क्या है, fastened on the western edge of the Dal Lake, यानी बोला जा रहा है कि फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस जो है इसमें दावा किया जाता है कि ये दुनिया का एकमात्र ऐसा पोस्ट ऑफिस है जो कि डल झील के पश्चिमी किनारे पर एक जटिल नक्काशीदार मैरून हाउस बोट पर बनाया गया है। ऐसा पोस्ट ऑफिस कहीं पर भी नहीं है। और आप सोच रहे हैं कि सर इसको आपने कहाँ से लिख दिया सर, इसको तो हमको याद करना पड़ेगा। नहीं भाई, आपको याद नहीं करना पड़ेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ ना कहाँ से आप लोगों को लिखना है। मैंने तो आप लोगों को समझाया कि आप लोगों का ये आंसर होगा, लेकिन कहाँ से लिखना है आप लोगों का पैसे में चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है कि आओ बैल मुझे मारो, ठीक है। तो टेंशन आप लोगों को लेना नहीं है, लिखा है साफ से, देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोगों को लिख देना है। वही चीज़ तो मैंने लिखा है कि floating post office Dal Lakes claim to be the only one such post office in the world is build on an, जो ये वाला है यहाँ से ये सब सारा आप लोग यहाँ तक लिख दीजिए, यही तो है आप लोगों का, वही तो मैंने वहां पर लिखा है, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ में भी आ रहा है। चलिए पैसेज है, पैसेज आपको रटना नहीं है, पैसेज जो है ना इसी को पढ़ना है और यहीं से आप लोगों को आंसर लिखना है। जैसे अगर आप बात करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सी का, क्वेश्चन नंबर सी में क्या है कि what is the special feature of this post office. मैंने आप लोगों को अभी बताया कि इसका जो स्पेशल फीचर है, क्या क्या इसका स्पेशल फीचर है, ठीक है, देख लीजिए। यहाँ से आप लोगों को लिख देना है कि the special feature of this post office, यहाँ से लेकर पूरा आप लोग क्या करिए ये यहाँ तक लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ये सब आप लोग लिख सकते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक, यही हो जाएगा इसका हमारा प्यारा सा सुंदर सा आंसर। देख लीजिए यहाँ पर मैंने इसका आंसर लिखा हुआ भी है, आप लोगों को यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ इसका आंसर किस प्रकार से और कैसे आप लोगों को लिखना है। तो जो मैंने वहाँ पर टिक कर दिया वही आप लोगों को लिखना है। देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि what is the special feature of this post office, इस पोस्ट ऑफिस का स्पेशल फीचर क्या है। तो the special feature of this post office is क्या है, that letters posted from here carry a special design which has the क्या है picture square scenery of Dal Lake and Srinagar city. यानी कि इस पोस्ट ऑफिस की खास बात यह है कि यहाँ से भेजे जाने वाले पत्र में खास डिजाइन होता है जिसमें डल झील और श्रीनगर शहर का मनोरम दृश्य होता है। तो जो चीज़ मैंने आपको बता रहा हूँ, जो मैं, जो भी मैं आप लोगों को पीछे से बता रहा हूँ, वही चीज़ को हम लोग यहाँ पर लिख भी रहे हैं। तो ये तो सी नंबर हो गया। अब डी नंबर भी हमारा वैसे ही है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ डी नंबर का क्वेश्चन। पहले तो आप लोग देख लीजिए क्या है डी नंबर में हमारे पास जो क्वेश्चन है क्या है देख लीजिए। यहाँ पर क्वेश्चन है कि व्हाट इज, क्या है यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर है what is special about the seal used in the post office. तो देखिए सील, यहाँ पर ये जो सील आप लोग देख पा रहे हैं, जो मुहर आप लोग देख पा रहे हैं, सील मतलब मुहर होता है। देख लीजिए आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा, देख लीजिए यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि the seal used on everything posted from floating post office is unique. जो वहाँ पर सील होता था वो यूनिक होता था, कहीं पर भी वैसा नहीं होता था। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से लिखना शुरू करिए। देख लीजिए कहाँ पर फुल स्टॉप है, यहाँ पर फुल स्टॉप, यहाँ तक लिख दीजिए, बस काम बन गया आप लोगों का। तो यहाँ से यहाँ तक इसका आंसर हो जाएगा, आप लोग आसानी से कर सकते हैं। चलिए मैं आपको आगे दिखा भी दूंगा कि इसका आंसर किस प्रकार से आप लोगों को लिखना है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास जो अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन ई क्या है कि what was the name of the floating post office before 2011। 2011 से पहले इस पोस्ट ऑफिस का नाम क्या था? तो देख लीजिए अभी मैंने आप लोगों को यहाँ पर दिखाया, इसका पहले नाम क्या था, क्या नाम था? नेहरू पार्क पोस्ट ऑफिस। इसका नाम किसने दिया भाई? तो जॉन सैमुअल ने, जॉन, जॉन सैमुअल ने दिया था। क्या नाम दिया था? तो फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस दिया था। मतलब पहले जो नाम नेहरू पार्क पोस्ट ऑफिस जो था उसका नाम बाद में क्या पड़ा? फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस, जो कि यहाँ पर जॉन सैमुअल ने दिया था। याद रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो ये दोनों क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब देखिए यहाँ पर तो मात्र पांच ही क्वेश्चन का आंसर देना है। तो ये जो डिसऑर्डर है, ठीक है, इसका क्या करना है, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है। डिसऑर्डर का जो मतलब होता है, आपको पैसेज जो ऊपर में आपको दिया गया है वहीं से आपको इसी टाइप का एक वर्ड खोजना है। मतलब जो वर्ड आप खोजेंगे और यहाँ पे जो डिसऑर्डर है दोनों का मीनिंग जो होगा वो क्या होगा, सेम टू सेम होगा। ये काम आप लोग कर लीजिएगा। और बाद में कि मैंने यहाँ पर आप लोगों को बता दिया है, देख लीजिए यहाँ पर ए नंबर का तो ये आंसर लिखना है आपको, बी नंबर वाला ऐसे आप लोगों को लिखना है, सी नंबर तो मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। फिर यहाँ पर डी नंबर वाला देख लीजिए, वही जो मैंने आप लोगों को बताया क्या है कि the seal used on everything posted from floating post office is unique, along with the date and address it bears the design of a क्या है boatman rowing a shikara on the Dal Lake. बोला ये फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस में पोस्ट की गई हर चीज का चीज पर इस्तेमाल की जाने वाली मुहर जो है तारीख और पत्ते के साथ यूनिक होता था। यह डल झील पर शिकारा चलाने वाले नाविक के द्वारा डिजाइन किया जाता था। कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है, बात समझ में आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देख लीजिए जो ई नंबर वाला क्वेश्चन था सर, मैंने आप लोगों को बताया कि what was the name of the floating post office before 2011, तो नेहरू पार्क पोस्ट ऑफिस हो जाएगा। Who renamed it as the floating post office, तो जॉन सैमुअल हो जाएगा। और ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसको आप लोग खुद से ट्राई करिए। और इस तरह का क्वेश्चन आप लोग नहीं कर पाइएगा एग्जाम में, लेकिन फिर भी आप लोग प्रैक्टिस करके रखिए, अगर हो जाता तो अच्छी बात है।
और ऐसे भी मात्र आप लोगों को पांच ही क्वेश्चन का उत्तर देना है, तो आप लोग आसानी से दे सकते हैं। वही पैसेज देख देख के देख देख के आसानी से यहाँ से आप लोगों का दस नंबर आ जाएगा, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ से आप लोगों का आता है एक नोट मेकिंग। क्या आता है भाई? नोट मेकिंग, नोट मेकिंग। अब नोट मेकिंग क्या चीज़ है, अब देखिए ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा, जो भी चीज़ यहाँ पे दिया गया है इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। अरबिया डेजर्ट के बारे में दिया गया है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा जो भी है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन, ये भी जो क्वेश्चन यहाँ से आप लोग का आठ नंबर मिलने वाला है, बहुत ही अच्छे तरीके से मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए बोला गया है कि आपको यहाँ पर मेक नोट्स यानी कि नोट मेकिंग का ये क्वेश्चन है, नोट मेकिंग। अब देखिए भाई नोट मेकिंग आप लोग लिखेंगे किस प्रकार से, तो देखिए नोट मेकिंग का एक कंसेप्ट होता है, एक्चुअल में इसका एक ट्रिक होता है। देखिए इसका एक क्या होता है, ट्रिक होता है। और आपको तो पता है कि मैं आप लोगों को किस किस चीज़ का और किस प्रकार का ट्रिक देता हूँ। आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ में देखा होगा कि हमारा पुष्पा ट्रिक आया था, ठीक है, उसके बाद हमारा आया था कच्चा बादाम ट्रिक, उसके बाद बहुत सारा ट्रिक हमारा आया था, टपाटप ट्रिक आया था, बहुत सारा ट्रिक आया था। तो इस साल भी आप लोगों के लिए ट्रिक आने वाला है, इसलिए मैं क्या करूंगा, नोट मेकिंग को यहाँ पर ना बताकर आपको मैं आगे ट्रिक में इसको बताऊंगा। क्योंकि देखिए यहाँ पर अगर बताया जाएगा ना तो आपको एक पर्टिकुलर आपको कुछ यहाँ पर याद कर लेना है, लेकिन आप लोगों को पता है कि हमारा ट्रिक आता है, कच्चा बादाम, पुष्पा, इस प्रकार का ट्रिक आता है, के जी एफ वगैरह हर एक चीज़ें मैंने आप लोगों को इलेवेंथ में दिया था। तो इस साल भी ट्वेल्थ में भी आप लोगों का इस प्रकार का ट्रिक आने वाला है, जहाँ से आप लोग आसानी से हर एक चीज़ को समझ पाएंगे। इसलिए ये जो नोट मेकिंग वाला है या फिर ये जो समरी वाला है, इसको अभी हम लोग स्किप करते हैं, क्योंकि इसको हम लोग ट्रिक से समझेंगे, क्योंकि इस चीज़ को बताने में करीबन हाफ घंटा का समय लगेगा। देखिए ऐसे तो लिख तो आप बहुत आसानी से लेंगे अगर आप एक बार समझ जाएंगे, लेकिन स्टार्टिंग टाइम में समझाने में तो टाइम लगता है ना, तो इसमें टाइम लग जाएगा। इसलिए मैं आपको ये चीज़ को बाद में बता दूंगा। और इसके बाद जो हमारा सेक्शन बी है, इसमें आप लोग देख लीजिए क्या क्या है, इसको भी हम लोग आगे ही डिस्कस करेंगे, क्योंकि देख लीजिए इसको भी हम लोग ट्रिक से ही डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक नोटिस लिखने के लिए बोला गया, राइट ए नोटिस। तो नोटिस का भी हमारा ट्रिक होता है। आप लोग सर्च मारिए, ऐसा लिखिए, आप जो गूगल आपका जो यूट्यूब का जो सर्च बार होगा उसमें आप लोग लिख लीजिए कि नोटिस ट्रिक, क्या लिखिए, नोटिस ट्रिक, और यहाँ पर हमारे चैनल का नाम लिख दीजिए super concept classes, super concept classes, super concept classes, आप लोगों को मिल जाएगा। आप लोगों को नोटिस के ट्रिक का वीडियो मिल जाएगा, तो आप लोग एक बार उसको देख लीजिए। यहाँ से क्या हो रहा है देख लीजिए आप लोग, यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर देखिए ऊपर में भी एक ठो दिया गया है, नीचे में भी एक ठो नोटिस आप लोगों को दिया। देखिए ये भी नोटिस है, ये भी आपका नोटिस है, और दोनों में से मात्र देखिए यहाँ पर और है ना, इसका मतलब क्या होता है, या तो आप लोग ऊपर वाला का आंसर दीजिए या फिर आप लोग नीचे वाला का आंसर दीजिए, मतलब दोनों में से किसी एक का आप लोगों को आंसर देना है। तो नोटिस का भी ट्रिक आप लोगों को बहुत ही जल्द मिल जाएगा। ये सब ट्रिक से डिस्कस करेंगे तो अच्छे तरीके से होगा। कितना आप याद कर सकते हैं, आप लोग उतना याद नहीं कर सकते हैं। फिर ये जो एडिटर के पास जो लेटर होता है, इसके लिए भी हमारा अलग से ट्रिक आएगा। इसके लिए भी आप लोग ट्रिक अभी सर्च कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को पढ़ा, पहले भी पढ़ाया है, क्लास ट्वेल्थ को बच्चों को मैंने 2022 में भी पढ़ाया है, आप लोगों को भी इलेवेंथ में पढ़ाया था। कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आप लोगों को लिख देना है, क्या लिख देना भाई, लेटर ट्रिक लिख दीजिए, लेटर ट्रिक, और यहाँ पर लिख दीजिए Super Concept Classes. आप लोगों को हमारे चैनल का लेटर वाला ट्रिक का भी वीडियो मिल जाएगा। फिर आगे देखिए यहाँ पर हमारे पास ये जो आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है, ये हमारा क्या है भाई, तो देख लीजिए यहाँ पर लास्ट वीक ये राइट रिपोर्ट है, रिपोर्ट है किस चीज़ का रिपोर्ट है, रिपोर्ट का भी मैंने ट्रिक बता के रखा है, आप लोग यूट्यूब में देखिए जाइए, वहां से आप लोगों को मिल जाएगा।
तो ये जो रिपोर्ट का ट्रिक है, आप लोगों को कुछ नहीं करना है, आप लिख देना है रिपोर्ट लिख देना है ट्रिक Super Concept Classes, आप लोगों को रिपोर्ट का भी ट्रिक मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ों को मैं आप लोगों को ट्रिक से आगे बताऊंगा, इसलिए यहाँ पर इस चीज़ को मैं स्किप कर देता हूँ, क्योंकि आगे हम लोग इसके ऊपर हर एक चीज़ के ऊपर, जैसे नोटिस के ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो आएगा, रिपोर्ट के ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो आएगा, लेटर के ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो आएगा, नोट मेकिंग के ऊपर आएगा, समरी राइटिंग के ऊपर, ऊपर आएगा। तो हर एक चीज़ का आगे आप लोगों को एक एक करके हर एक चीज़ का ट्रिकी ट्रिकी वाला वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हर एक चीज़ को मैं आपको आगे करा दूंगा। इसके बाद हमारा सेक्शन सी शुरू हो जाता है। सेक्शन सी में यहाँ पर मात्र हमें तीन ही क्वेश्चन का आंसर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग देने का कोशिश करते हैं। देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ये क्या है कि what was on sale on the road side stand, यानी कि सड़क के किनारे पर बिक्री पर क्या था, यानी कि रोड साइड स्टैंड जो हमारा है इसमें सड़क के किनारे क्या क्या बेचा जा रहा था, ये सब चीज़ आप लोगों को बताना है। तो सड़क के किनारे सबसे पहले ऑर्डिनरी थिंग्स, यानी कि जो, जो जनरल जो सामान्य सामान्य जो वस्तुएं होता है वे सब बेचा जाता है, जो हमारा डेली लाइफ में जो यूज होता है, ठीक है। तो the road side stands offered some of the ordinary things of daily use for sale. They included क्या है, वाइल्ड बेरीज, उसमें हमारा क्या शामिल था भाई, क्या उसमें मौजूद था, तो जंगली जामुन, जंगली जामुन, ठीक है। They were sold in wooden quarters the quarter of a gallon, यार बोला कि उसमें जंगली जामुन शामिल थी, तो मैंने आपको बताया कि वे लकड़ी के क्वार्टर्स एक चौथाई गैलन में बेचे गए थे। फिर आगे है कि crook necked gourds with silvery hard lumps were also offered for sale at the road side stand, यानी कि सड़क के किनारे बिक्री के लिए चांदी की सख्त गांठ वाली टेढ़ी गर्दन वाली लौकी भी थी। तो ये हो जाएगा इसका आंसर, इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हम लोग बी देख लेते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर बी हमारे पास क्या है कि who was राज, राजकुमार शुक्ला, यानी कि राजकुमार शुक्ला कौन थे। Why is he described as being क्या है, रिसॉल्व, यानी कि उसे दृढ़ क्यों कहा जाता है। देखिए सबसे पहला बात, Rajkumar Shukla was the farmer behind the Champaran Kisan movement. जो चंपारण किसान जो मूवमेंट हुआ था, जो चंपारण सत्याग्रह था, ठीक है, उसमें ये जो राजकुमार शुक्ला थे ये किसान थे और ये महात्मा गांधी का इस प्रकार से साथ देते हैं, उसका साथ कभी छोड़ते ही नहीं है। Rajkumar Shukla is described as being resolved because he went after being told about the prior क्या है engagements of Gandhi at Kanpur and other, ठीक है, एंड अदर क्या है देख लीजिए, and other parts across the country. He does not quit, he continues to accompany Gandhi, Gandhi everywhere. यानी कि राजकुमार शुक्ला को दृढ़ कहा जाता है क्योंकि कानपुर और देश भर के अन्य हिस्सों में गांधी की पूर्व ही पूर्व की व्यस्तताओं के बारे में बता, बताए जाने के बाद भी उन्होंने पद नहीं छोड़ा, वो हर जगह गांधी के साथ चलते रहे। देख लीजिए, मतलब बताया गया कि गांधी ऐसे ऐसे बिजी रहते हैं, यहाँ जाते हैं, वो करते हैं, ये करते हैं, तुम उसके साथ मत जाओ, लेकिन फिर भी मतलब ये जो राजकुमार शुक्ला जी जो है इन्होंने फिर भी गांधी जी का साथ नहीं छोड़ा। यही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं। बहुत ही बढ़िया होगा, सारी बन गया ना।
आगे चलिए, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सी क्या है कि what types of stories did Jack usually tell his daughter, यानी कि जैक जो था, ठीक है, वो आमतौर पर अपनी बेटी को किस तरह की कहानियां सुनाता था। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा कि Jack's stories used to be the product of his own mind, मतलब जो भी जैक जो भी कहानियां अपनी बेटी को सुनाते थे, ठीक है, वो सब अपने दिमाग में बना हुआ मनगढ़ंत सारा कहानी था। The basic line was the same but there was a little variation, उसका बेसिक लाइन लगभग सेम होता था लेकिन बाद में उसमें कुछ परिवर्तन करता था। ईच स्टोरी डिस्क्राइब्ड क्या है, क्या है क्रिएचर नेम्ड रोगर, ठीक है, उसमें एक रोग, रोगर रोजर जो भी बोलिए इस नाम का है, उसमें एक क्रिएट करता था, जैसे रोगर फिश, रोगर स्क्वेड, ठीक है, ये सब यानी कि रोजर फिश बोल सकते हैं, रोजर गिलहरी, ये सब कुछ भी हो सकता था। It had a wise owl, और इसमें मुख्य पात्र के रूप में एक बुद्धिमान उल्लू भी था। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं, आगे देख लीजिए हमारे पास क्या है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर डी, इसमें दो क्वेश्चन जुड़ा हुआ है। क्या है कि what were the option the Sophie was dreaming, यानी कि सोफी का क्या ड्रीम था, ड्रीम का क्या ऑप्शन था। Where was it most likely that the two girls Sophie और Jancy would find work after the schools, मतलब ये जो दो लड़कियां हैं सोफी और जानसी, वो स्कूल के बाद, ठीक है, किस प्रकार का मतलब उनको काम मिलेगा, इस चीज के बारे में आपको यहाँ पर बताना है। देखिए यहाँ पर इसका मतलब क्या हो गया कि सोफी क्या सपना देख रही थी, ये तो हो गया एक, ठीक है। फिर है कि इस बात की सबसे अधिक संभावना कहाँ थी कि दोनों लड़कियों को स्कूलों के बाद काम मिलेगा। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा कि Sophie wanted to open a boutique with the money she would earn as a manager. जब वो मैनेजर की पोस्ट पे रखकर कुछ पैसा कमाया था, उसी पैसा, उसी पैसा से एक बुटीक बनाने का, एक बुटीक ओपन करने का उनका ड्रीम था, सपना था। The two girls Sophie and Jancy were already क्या है destined for a job in the biscuit factory and it was likely that they would work here after school. यानी कि पहला बात, दो लड़कियां सोफी और जानसी को पहले से ही बिस्कुट फैक्ट्री में नौकरी मिलनी तय थी और संभावना थी कि वो स्कूल के बाद वहीं काम करेंगे, इसीलिए फिक्स था। आगे चलते हैं, आगे देख लीजिए आगे हमारे पास क्या है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ई, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। देख लीजिए क्या है कि हु इज मिस्टर लैम्ब, यानी कि मिस्टर लैम्ब कौन थे। Why does he have a tin leg, यानी उसके, उसका एक, उसका एक पैर टीन का था, यानी कि उसके पास टीन का पैर क्यों है। तो Mister Lamb is an old man, वो एक बूढ़ा आदमी था, who lived in a big house with a lovely and enormous garden. वहां पर वह एक बहुत ही सुंदर और विशाल घर में रहता था और वहां पर एक बगीचा भी था। Due to a bomb explosion, वहां पर क्या हुआ था एक बार जब बम एक्सप्लोजन हुआ, जब बम का विस्फोट हुआ, he had lost one of his legs, उसने अपना एक पैर खो दिया, and it was now replaced with a tin leg, और उसको एक टीन पैर से रिप्लेस कर दिया गया। तो ये हो गया हमारा कंप्लीट इस मॉडल पेपर का सॉल्यूशन। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।